जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं सपा नेता Ruchi Veera, आप नेता Amanatullah Khan, माफिया Mukhtar Ansari की मौत पर रोने वाले और फर्जी stamp paper बनाने वाला गैंग। इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। पहली खबर में बात समाजवादी पार्टी की बढ़ती मुश्किलों की, जहां मुरादाबाद से सपा प्रत्याशी Ruchi Veera के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। Ruchi Veera पर आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगा है। मुरादाबाद में आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में ये पहला मामला दर्ज हुआ है। बताया जा रहा है कि Ruchi Veera Civil Lines इलाके में प्रचार कर रही थी। Ruchi Veera के अलावा सपा के कई अन्य पदाधिकारी के खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि बिना अनुमति लिए जनसभा करने के आरोप में उनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ है, केस दर्ज हुआ है। Ruchi Veera पर आरोप है कि उन्होंने 50 से ज्यादा लोगों के बीच प्रचार करने के लिए वो पहुंची थी। सिटी मजिस्ट्रेट जब उनके पास पहुंचे तो सपा प्रत्याशी मजिस्ट्रेट के साथ बहस करने लगी। Ruchi Veera की पुलिसकर्मियों से बहस हो गई। बताया जा रहा है कि Ruchi Veera मस्जिद के पास लोगों से मिलने पहुंची थी। सिटी मजिस्ट्रेट ने इसे आचार संहिता का उल्लंघन मांगा। सिटी मजिस्ट्रेट बिना अनुमति के प्रत्याशी के जाने पर नाराज थी। सपा प्रत्याशी से बहस का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल ये घटना मुगलपुरा कोतवाली क्षेत्र के जामा मस्जिद के पास की है। बता दें कि ये वही Ruchi Veera है जिन्हें समाजवादी पार्टी ने एसटी हसन का टिकट काटकर मुरादाबाद से अपना उम्मीदवार बनाया है। दरअसल मुरादाबाद जिले में समाजवादी पार्टी प्रत्याशी Ruchi Veera और सिटी मजिस्ट्रेट किंशुक श्रीवास्तव के बीच बहस हो गई थी। शुक्रवार को अलविदा जुम्मा के मौके पर सपा प्रत्याशी Ruchi Veera ने शहर के मुगलपुरा इलाके में स्थित जामा मस्जिद के बाहर मुस्लिम समुदाय के लोगों को बधाई दी। सिटी मजिस्ट्रेट किंशुक श्रीवास्तव ने इसे आचार संहिता का उल्लंघन बताते हुए उन्हें रोका और कहा कि कार्रवाई की जाएगी। इस पर Ruchi Veera के समर्थक नाराज हो गए। कुछ समर्थकों को तो पुलिसकर्मियों ने वहां से हटा दिया, लेकिन Ruchi Veera और एसपी के कुछ नेता वहां एक घर के बाहर खड़े रहे और हाथ लाकर नमाजियों का अभिवादन करते रहे।
अगली खबर में बात आम आदमी पार्टी के नेता Amanatullah Khan की। Delhi Waqf Board से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने आम आदमी पार्टी के ओखला से विधायक Amanatullah Khan के खिलाफ शुक्रवार 5 मार्च को राउज एवेन्यू कोर्ट में समन कर पेश नहीं होने की शिकायत दर्ज कराई है। वहीं शनिवार 6 मार्च को ईडी की इस याचिका पर कोर्ट ने सुनवाई की और मामले में फैसला सुरक्षित रख लिया है। कोर्ट अब इस मामले में 9 अप्रैल को अपना फैसला सुनाएगी। इस बीच देखा जाए तो Delhi Waqf Board के लिए कर्मचारियों की भर्ती से कथित अनियमितताएं से जुड़ी मामले में आम आदमी पार्टी के विधायक Amanatullah Khan के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच कर रही केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी कई समन जारी कर चुकी है। उधर दिल्ली हाई कोर्ट भी वक्फ बोर्ड में भर्ती से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में आम आदमी पार्टी के विधायक Amanatullah Khan की अग्रिम जमानत याचिका वो भी मार्च महीने में खारिज कर चुकी है। हाईकोर्ट से भी उनको इस मामले में कोई राहत नहीं दी गई है। हाईकोर्ट ने भी इस मामले पर कहा था कि ईडी की ओर से बार-बार समन जारी किया गया है, समन भेजा गया है, लेकिन Amanatullah Khan जांच में शामिल नहीं हुए। उनका इस तरह का व्यवहार जांच में बाधा डालने जैसा है। एक जनप्रतिनिधि होने के नाते अपनी जिम्मेदारियों का हवाला देकर जांच में शामिल होने से नहीं बचा जा सकता। कोर्ट ने यह भी कहा कि कानून सभी के लिए बराबर है। वहीं आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी विधायक Amanatullah Khan पर वक्फ बोर्ड के चेयरमैन रहते गलत तरीके से 32 लोगों की भर्तियां कराने के आरोप लगे हैं। इस मामले में ईडी भर्ती में हुए कथित अनियमितताओं के चलते मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज कर चुकी है, जिसकी जांच अभी जारी है। अगली खबर में बात माफिया की मौत से बौखलाए लोगों की, जहां माफिया डॉन मुख्तार अंसारी की जेल में तबीयत बिगड़ने के बाद मौत हो गई। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद बांदा जेल के वरिष्ठ जेलर वीरेश राज शर्मा को धमकी मिली थी। इसी कड़ी में अब बीजेपी नेता मुदित शर्मा को भी धमकी दी गई है। मुदित शर्मा ने पुलिस ने धमकी की शिकायत भी दर्ज करी है और कार्रवाई की मांग की है। अब इस मामले में पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर जांच शुरू कर दी है, मामला दर्ज कर लिया है। आपको बता दें कि बांदा कोतवाली इलाके में बीजेपी नेता मुदित शर्मा भाजपा के क्षेत्रीय और कानून प्रकोष्ठ के सह संयोजक हैं। वो पेशे से अधिवक्ता है। मुदित शर्मा ने अपनी शिकायत में कहा है कि शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 की सुबह उनके पास व्हाट्सएप पर 3 कॉल आई। ये कॉल दस बजकर इक्कीस मिनट, दस बजकर बाईस मिनट और दस बजकर सत्ताईस मिनट पर आई थी, जिसमें उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई। धमकी देने वाले ने कहा कि तुम्हारा नाम हिंदू आतंकवादी के संगठन के तौर पर सामने आया है। Atiq, Ashraf और Mukhtar Bhaijaan की हत्या में तुम्हारे शहर के पंडितों का हाथ है। हम लोग तुम सभी को खबरदार कर रहे हैं, छोड़ेंगे नहीं, हमारे निशाने पर तुम लोग हो, तेरे घर की लोकेशन हमारे पास है। इस धमकी के बाद मुदित शर्मा ने पुलिस से सुरक्षा की गुहार लगाई है। उन्होंने खतरे की आशंका जताते हुए पुलिस से शिकायत की है। जिला प्रशासन के साथ ही उन्होंने डीजीपी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी जान बचाने की अपील की है। इस मामले में बांदा कोतवाली पुलिस ने मामले में धारा 507 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस सर्विलांस के माध्यम से जांच कर रही है और जांच में जुटी हुई है। उक्त कॉलर का नंबर कहां का है, इसका पता लगाया जा रहा है। आखिरी खबर में बात यूपी पुलिस के तगड़े एक्शन की, जहां उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में पुलिस ने एक गैंग का भांडाफोड़ किया है, जिसने फर्जी stamp paper छापने का गोरख धंधा चला रखा था। पुलिस ने इस दौरान सात लोगों को हिरासत में लिया है और उनके पास से एक करोड़ रुपए के फर्जी stamp paper बरामद कर लिए हैं। पुलिस ये देखकर चौंक गई कि इस गैंग में शामिल सरगना चौरासी साल का है। बताया जा रहा है कि इस युवक ने फर्जी स्टाम्प छापना अपने ससुर से सीखा था। इसके बाद इसने इस गोरख धंधे में अपना नाती को भी शामिल कर लिया, साथ ले लिया। Gorakhpur Police ने इस गैंग का पर्दाफाश करने के लिए एसआईटी गठित की थी, एसआईटी का गठन किया था। पुलिस ने मामले में कार्रवाई करते हुए मोहम्मद कमरुद्दीन, साहेब जादे, राम लखन जायसवाल, ऐश मोहम्मद, रविंद्र दीक्षित, संतोष गुप्ता, नंदू उर्फ नंदलाल को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने उनके कब्जे से एक करोड़ बावन हजार रुपए से ज्यादा के नकली stamp paper भी बरामद किए हैं। पुलिस ने जब इनके ठिकाने पर तलाशी ली तो पुलिस को इनके पास से स्टाम्प छापने वाली मशीन, सांचे, कल प्रिंटर आदि उपकरण भी बरामद किए गए। पुलिस अधिकारियों के नेतृत्व में गठित एसआईटी ने जांच के दौरान जिन सात लोगों को गिरफ्तार किया है उनके तार बिहार के सिवान से जुड़े हुए हैं। दरअसल इस गैंग का मास्टरमाइंड मोहम्मद कमरुद्दीन बिहार के सिवान का रहने वाला है। आरोपी दो बार जेल भी जा चुका है। पुलिस के मुताबिक इस गिरोह से जुड़े एक वकील को पुलिस ने पहले ही हिरासत में ले लिया था, जिसे पूछताछ करने के बाद एक के बाद एक तार जुड़ते चले गए और पुलिस आरोपियों तक पहुंच गई और भांडाफोड़ हो गया। सीओ कैंट अंशिका वर्मा के नेतृत्व में एसआईटी का गठन किया गया था। दो महीने तक लगातार की गई इन्वेस्टिगेशन के बाद इस गिरोह का पर्दाफाश हो चुका है। इस गिरोह से भारी मात्रा में फर्जी stamp paper बरामद हुए, जिनकी कीमत करीब एक करोड़ रुपए बताई गई। इस काम के लिए पुलिस टीम को एसएसपी गोरखपुर की तरफ से नगद पुरस्कार भी दिया गया है। पुलिस के मुताबिक ये बदमाश इतने शातिर थे कि इनके बनाए हुए stamp paper को पकड़ा जाना इतना आसान नहीं था। कई सालों से फर्जी स्टाम्प का गोरख धंधा चला रहे थे। जानकारी के मुताबिक करीब 40 साल से ये इस गोरख धंधे में थे। न सिर्फ गोरखपुर बल्कि देवरिया, कुशीनगर तक इन्होंने अपना जाल फैला रखा था। मामले का खुलासा तब हुआ जब एक सुलहनामा का stamp paper रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा किया गया। जब उस पेपर पर शक हुआ तो उसकी जांच की गई। जांच के बाद सभी के पैरों तले जमीन खिसक गई। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में सपा नेता Ruchi Veera, आप नेता Amanatullah Khan, माफिया Mukhtar Ansari की मौत पर रोने वाले और फर्जी stamp paper बनाने वाला गैंग फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.